Hello what's up guys, today in this video we will see how to set up your store in Redux Toolkit. जी हाँ गाइस, तो आप देख सकते हो कि थ्रू आउट दिस सीरीज हमने कंप्लीट React वर्जन 19, 10 स्टैक क्वेरी है, React क्वेरी उसको कंप्लीट कर लिया है, हमने रिडक्स देख ली है। नाउ बचा तो हमारा Redux Toolkit एंड कल का वीडियो भी बहुत ही ज़्यादा ऑसम था, जहाँ पे हमने देखा what is Redux toolkit and इस, एंड इसका हमें कब एंड क्यों यूज़ करना चाहिए। ये, ये वीडियो बहुत ऑसम है, एक बार देखिए मज़ा आ जाएगा। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अब आप Redux Toolkit में एक स्टोर जो है उसको कैसे क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस मैं क्या करूंगा, अभी हमने जो रिडक्स ऑलरेडी देख चुका है उसी में ही मैं Redux Toolkit की मदद से उसको हम और सिंप्लीफाइड कैसे कर सकते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। सो that's why guys आप देख सकते हो here we have a code and इस कोड को जब आ, मैं आपको रन करके दिखाऊंगा तो वो कुछ आपको इस तरीके से दिखाई देता है, जहाँ पे मैं कुछ भी लाइक अगर टाइप करके एंड then add करता हूँ तो मुझे डेटा दिखता है, फेच टास्क करूँ तो मुझे डेटा फेच होता है एंड मैं इसको डिलीट कर सकता हूँ। तो ये जो टू डू एप्लीकेशन है इसको हमने क्रिएट किया था with the help of Redux. So यही सेम टू do application को मैं आपको बताऊंगा with the help of Redux toolkit. तो उसी सिलसिले में आज हमारा सबसे फर्स्ट पार्ट है how to set up your store in Redux toolkit, ठीक है। So guys it's super easy, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। We have something called configureStore, configureStore in R T K, ठीक है। यहाँ पे आप जाओगे तो आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, पीपीटी नोट्स में सब कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूंगा। बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये जो आपका configureStore है ये बहुत ही ऑसम है, समझ रहे हो, ये वन मैन आर्मी है। क्योंकि मैं आपको बताता हूँ, देखो ये पर्पज एंड बिहेवियर तो यहाँ पे दिख रहा है आपको, जैसे फॉर एग्जाम्पल, एंड सॉरी थोड़ा सा गला खराब है, ठीक है। So we have this Redux, ठीक है। जब हम रिडक्स में काम कर रहे थे हमें क्रिएट स्टोर बेसिकली इस मेथड की हमें नीड पड़ी थी, जिसके चलते हम हम अपना जो रिड्यूसर फंक्शन है वो हम डिफाइन कर रहे थे। देन हमने क्या यूज़ किया, कंपोज विथ डेव टूल्स। तो बेसिकली हमारे इस एप्लीकेशन में रिडक्स का जो डेव टूल्स है उसको सेटअप करने के लिए हमें इसकी नीड थी, हमने इसको अलग से इंस्टॉल किया। Then to use the middlewares, basically आपका रिडक्स थंक, उसके लिए हमने अप्लाई मिडिलवेयर में फिर थंक जो है उसको ऐड की। तो बहुत कुछ हमें यहाँ पे करना पड़ रहा था। बट वहीं अगर आप यूज़ करते हो configureStore in Redux toolkit, तो सबसे पहले यहाँ पे देखो मल्टीपर्पज ये क्यों है। पहला तो it automatically combines your multiple reducers, जो कि आप कंबाइन रिड्यूसर एक मेथड है रिडक्स में, उसके थ्रू कर सकते थे, बट उसको ये ऑटोमेटिकली कंबाइन कर देता, अब आपको उसकी भी नीड नहीं है। इसका मतलब ये in our case recently we have only one reducer function, task reducer. It may possible कि आपके एप्लीकेशन में more than one reducer function हो, तो उसके लिए कंबाइन रिड्यूसर यूज करके फिर हम कंबाइन करते थे इन प्लेन रिडक्स, जो कि हमने नहीं देखा क्योंकि हमारा सिर्फ एक ही था। बट उसको ये बहुत इजीली टैकल करता, मतलब आपको वो combine reducer and all those thing लिखने की नीड नहीं है, आप डायरेक्टली configureStore में मल्टीपल रिड्यूसर्स को डिफाइन कर सकते हो। नंबर वन। सेकंड, यहाँ पे बहुत इजीली बता रहा है क्रिएटिंग द मिडलवेयर एनहेंसर। इसका मतलब ये कि गाइस अब जैसे ये हम रिडक्स का ये जो थंक है मिडिलवेयर, इसको अप्लाई करने के लिए हमने पहले इंस्टॉल की, देन हम इस तरीके से इसको ये सब कर रहे हैं ना, तो इन configureStore इस, इसके अंदर बाय डिफॉल्ट है वो, बाय डिफॉल्ट आपका ऑटोमेटिकली रिडक्स थंक को वो ऐड कर देता है। And third thing, Redux DevTools के लिए भी हमने अलग से इंस्टॉल करके उसको कैसे इस तरीके से ऐड किया था, तो वो सब करने की नीड नहीं, ऑटोमेटिकली ये जो configureStore है वो ऑटोमेटिकली हमारा जो डेव टूल्स है हमारे लिए सेटअप कर देता है। एंड ऑटोमेटिकली क्रिएट स्टोर वाला जो पार्ट है वो भी ये कॉल कर देता है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो ये configureStore हमारे लिए करके दे रहा है। एंड इसको इंस्टॉल करना भी बहुत ईजी है, यूज़ करना भी बहुत ईजी है। सो कल का वीडियो नहीं चेकआउट किया तो गाइस जरूर चेकआउट कीजिएगा what is Redux Toolkit. तो सबसे पहले what we need to do, we need to install the Redux Toolkit, ठीक है। So guys first we need to install the Redux Toolkit. अब वो इंस्टॉल कैसे करते हैं बोलने से एकदम ज़्यादा सिंपल है। Redux Toolkit npm आप लिखिए तो आ, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो यहाँ पे गाइस आपको दिखाई दे रहा है कि आप इसको कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। मैंने जो आपको बताया at the rate Redux J S hyphen toolkit, तो इसको जस्ट कॉपी कीजिए, अपना जो रूट है ना वहाँ पे आइए पहले तो आप, या ठीक है ये मेरा रूट है, आके आप install and then enter hit कर दीजिए। The moment आप इसको इंस्टॉल कर दोगे तब आपका ये जो Redux Toolkit है वो इंस्टॉल हो गया, ठीक है। एंड उसके बाद आपको अपना application N P M run dev या जो भी आप यूज़ कर रहे हो, आप बस आपको रन करना है उसको, ठीक है। First part is done, like to install Redux Toolkit. अब ये configureStore को कैसे यूज़ करना है, देखो इट्स ईजी। यहाँ पे मैं चलता हूँ, this is our store, ठीक है, ये था हमारा स्टोर, तो इसको मैं कमेंट कर दे रहा हूँ इसको भी, ठीक है। मैं यहाँ पे रेड कर देता हूँ और मैं अब इस तरीके से लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है, ओल्ड स्टाइल, ठीक है। अब मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक, इसके नीचे यहाँ पे सेम मैं लिख देता हूँ न्यू स्टाइल, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हो, ऐसा कुछ नहीं, मैं जस्ट यहाँ पे चलूँगा, देखो configure and then we have a store, ठीक है। देखो configureStore बेसिकली ये एक मेथड है, आप कह लीजिए एक फंक्शन है जिसके अंदर we need to pass an object. Then guys simple इसके अंदर जाना है and we need to pass basically one main route reducer, ठीक है, इस तरीके से। एंड यहाँ पे आपको ऑब्जेक्ट की तरह पास करना है, तो ये अब आपका एक मेन रूट रिड्यूसर्स है एंड जिसके अंदर अब आप कितने भी आपके रिड्यूसर हो आपके एप्लीकेशन में सब आप यहाँ पे लिख सकते हो। फिलहाल in our case we have only one, that is our task reducer and it's your key, and इसको आपको गाइस वैल्यू देना पड़ेगा सिंपल, और ये वाला, ठीक है, इस तरीके से। सो ये जो टास्क रिड्यूसर है वो है ये, this is our task reducer, and ये जो की है आप उसको उससे रिप्रेजेंट कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो, but if both the key and value are same then guys there is no need of writing, मतलब दोनों को एक साथ, तो आप डायरेक्टली इस तरीके से लिख सकते हो, बट ये मेक श्योर करना है and it will make sure कि आपके जितने भी रिड्यूसर्स हो आप बहुत ईजिली आप यहाँ पे उसको आप ऐड कर सकते हो। एंड वंस ये हो जाता है ऑब्वियसली इसको आप असाइन कर दो स्टोर पे। सो कॉन्स्ट, ठीक है, then we have a store and at the end we need to export no matter what, ठीक है। कंट्रोल एस सेव करता हूँ, ठीक है। अब हम एक बार टॉप पे चलता, अब आप यहाँ पे देखो कि ये तो कॉन्फ़िगर करना है, मैंने आपको बता दिया था, बट अब हमें इसकी कोई नीड नहीं है, इसकी कोई नीड नहीं है, ना हमें मिडिलवेयर, ना हमें डेव टूल्स, ना मुझे ये अप्लाई मिडिलवेयर या क्रिएट स्टोर। तो कहीं ना कहीं गाइस ऑलरेडी हमारे जो थ्री लाइन्स ऑफ इंपोर्ट का कोड था वो इसने हमें बचाई। एंड यहाँ पे ये कितना ईजी हो गया। एंड बार अब ये एक पर्टिकुलर जो लाइन था dev tools, apply middleware thunk and all those things, उसकी हमें कोई नीड नहीं है, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे चलते तो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। यहाँ पे देखो डेटा मुझे दिख नहीं रहा है, उसके पीछे का एक रीजन है, सिंपल सा मैं बताऊंगा, बट कहीं ना कहीं डेटा ऑलरेडी है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि डेटा तो है, डेटा तो मुझे मेरे रिडक्स के डेव टूल्स पे दिख रहा है, मीन्स हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट एक्चुअल में यहाँ पे क्यों नहीं दिख रहा है? यहाँ पे हमारे यूजर इंटरफेस पे इसलिए नहीं दिख रहा है because जब आप, आप Redux Toolkit यूज़ कर रहे हो, हम क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली रिड्यूसर जो फंक्शन था हमारा उसके, उसको हमने बेसिकली अब नेस्टेड कर दी है, वो अब हमारा जो मेन रूट रिड्यूसर है उसके अंदर वो फॉल कर रहा है। So now what we need to do कि अब हमारा ये जो पर्टिकुलर रिड्यूसर है, ठीक है, मुझे अब इसको रिप्रेजेंट कराना है ना कि इस पर्टिकुलर रिड्यूसर के अंदर, टास्क रिड्यूसर के अंदर जो स्टेट है उसका डेटा मुझे चाहिए। तो ये जो टास्क रिड्यूसर है मैं कॉपी करूंगा, यहाँ पे देख सकते हो कि सेम यहाँ पे भी वही है। दी ब्यूटी इज कि रिडक्स में जो कोड था Redux Toolkit में भी वो चल जाता है, चल जाता है मीन्स चलता भी है, चल जाता है it means कि चलता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो ये जो useSelector then is state dot task था, अब यहाँ पे इसको ये नहीं समझ में आ रहा है कि किस रिड्यूसर की बात हो रही है एंड कौन से रिड्यूसर का ये जो डॉट टास्क हम यहाँ पे Access करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। So that's why we need to state dot task reducer and then task. हम ये बोल रहे हैं कि हमारे जो स्टेट है उसमें ये एक रिड्यूसर फंक्शन है, उसके अंदर जो टास्क स्टेट है वो आप रिटर्न कीजिए, सिंपल, बस इसका मतलब इतना ही है, ठीक है। अब इतना करने से अब अगर मैं यहाँ पे चलता हूँ, so three two one and and boom guys see, अब आप देख सकते हो मुझे मेरा डेटा दिखाई दे रहा है। बाय थापा कर देता हूँ, मुझे दिख रहा है, इसको मैं डिलीट कर सकता हूँ, इसको मैं डिलीट कर सकता हूँ। So yeah guys this is it, आज इस video के लिए इतना ही। I know video बहुत ही सिंपल एंड स्वीट था एंड इसलिए मैं ये वीडियो दिखा भी रहा हूँ इंडिविजुअली, ताकि अगर एक साथ मैं बहुत सारी चीज़ें दिखा दूंगा I guess आप वो वीडियो देखोगे नहीं, बट हाँ हर एक वीडियो में एक इंडिविजुअल को हम इंपॉर्टेंस दे रहे कि जहाँ पहले कितना मेहनत करना पड़ता था, अब कितनी easily with the help of configureStore in our Redux toolkit हम बहुत ईजिली स्टोर्स को क्रिएट एंड then manage कर सकते हैं। एंड एक और चीज़ ये देखा, जब आप उसको एक्चुअल में गेट कर रहे हो तो हमें बेसिकली अब बताना है कि हम किस रिड्यूसर का डेटा जो है उसको Access करने की कोशिश कर रहे हैं। बस ये दो चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है एंड that's it. सो ये था आपका Redux Toolkit में how you can create your store, ठीक है। सो React वर्जन 19 जरूर चेकआउट कीजिएगा, टेन स्टैक क्वेरी जरूर चेकआउट कीजिएगा। कल के दिन मैं आप एक न्यू प्रोजेक्ट लेके आ रहा हूँ with React plus React query. So guys are you excited for that project? Because मैं तो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। सो video कैसा लगा let me know in the comment section. Video पसंद आए तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कीजिएगा। And now our next target is 7 lakh subscriber and we are very close to 7 lakh subscriber. अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कीजिएगा एंड बेल आइकन को बजाना बिल्कुल मत भूलिए ताकि आप ऐसे ऑसम वीडियोस को मिस ना करें। सो मिलता हूँ मैं कल के वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.